नमस्कार बच्चों, आप सब कैसे रहे? मैं आशा करती हूँ कि आप बिल्कुल ठीक है। आइए हम आज की कक्षा शुरू करें। देखिए, आप इस चित्र में क्या देख रहे हैं? एक लड़की पुस्तक पढ़ रही है। लड़की को एक नाम दे सकते हैं? हाँ, सीता। सीता पुस्तक पढ़ रही है। अब देखिए, इस चित्र में आप क्या रहे देख रहे हैं? एक सुंदर स्थल देख रहे हैं ना? एक सुंदर स्थल को एक नाम भी दो। हाँ, Kashmir, Kerala, anything you can give. अब आप देखिए, यह चित्र में आप क्या देख रहा है? एक कुत्ता को देख रहा है, है ना? अच्छा ठीक है, ये दूसरा चित्र में आप किसको देख रहा है? एक चिड़िया को देख रहा है, है ना? हाँ, देखिए बच्चे, ये दोनों प्राणी है। इन सारे चित्रों में हमें नाम देख सकते हैं, किसी ना किसी नाम है इस चित्र में। अब देखिए, इस चित्र में एक लड़का क्या कर रहा है? उसका फेस देखकर बोलिए, क्या कर रहा है? एक लड़का दुख होकर बैठा है। यह हम मन के भाव और हमारा फीलिंग का नाम आ गया है। क्या है? दुख। यह हमारा फीलिंग है, है ना? अब देखिए छात्रों, विश्व में हर चीज़ को नाम होते हैं। इस नाम बताने वाले शब्द को हम संज्ञा कहते हैं। आइए छात्रों, हम अब संज्ञा की परिभाषा पढ़ेंगे। संज्ञा की परिभाषा: किसी वस्तु, व्यक्ति, स्थान, प्राणी और भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं। अब देखिए, व्यक्ति, व्यक्ति का नाम कौन कौन सा है बताइए। अब चित्र में है राजू, मीरा, गीता, अशोक, राहुल, हरि आदि। वस्तुओं के नाम देखिए, गेंद, फल, साइकिल, बोतल, पेंसिल, कागज आदि। स्थल के नाम देखिए, पंजाब, तमिलनाडु, हरियाणा, अमृतसर, केरल, ओडिशा आदि।
अब देखिए, भाव देखिए, भाव का नाम कौन कौन से है। छात्रों, यह हमारे फीलिंग होते हैं, इसको हमें देख नहीं सकते हैं। यह मन का फीलिंग होते हैं, उसे छुआ नहीं सकता है, उसे टच नहीं कर सकता है, है ना। जैसे क्रोध, खुशी, प्रेम, ईर्ष्या, दुख, भूख, प्यास आदि। आप प्राणी देखिए, मनुष्य, पशु, पक्षी, गाय, घोड़ा आदि। अब मैं प्रतीक्षा करती हूँ कि आपको संज्ञा की परिभाषा ठीक से समझ में आ गया है। अच्छा, अब आप एक अभ्यास कर लीजिए। संज्ञा शब्दों पर लाल रंग से गोला लगाइए। मेरे पास कहानियों की अनेक पुस्तकें हैं। मेरे भाई राघव को भी कहानियाँ पसंद है। फल काटकर खिलाते समय दादी हम दोनों को रोज एक कहानी सुनाती है। मेरे बगीचे में गेंदा, कनेर और गुलाब के फूल खिले हैं। वहाँ रोज चिड़िया आकर चहकती है। यह आप अपने आप कर लीजिए। अच्छा छात्रों, धन्यवाद।